हेलो दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वाकते हैं दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी टेलिग्राम में सर्च करने पर नो रिजल्ट बता रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्फ करें आज की वीडियो में बताऊंगा तो हमारे चैनल बेरवज़ हमें यहां पर जाने है connection and sharing वाली option पर click करने है इस पर click करने के बाद हमें क्या गरने है जैसे आप इस पर click करेंगे यहां पर reset option होगा wifi, mobile data और bluetooth को इनको reset कर दीजिएगा इनको reset करने के पाद नीचे scroll down करने है setting में फिर से चर्टिंग में स्ट्रॉल डाउन करने पर option देखेगा apps का इस पर click कर देना है जैसे आप इस पर click करोगे आपको manage apps का option देखेगा इस पर click कर देना है manage apps में आने के बाद हमें क्या करना है right side door पर three dots देखेंगे इन पर click कर देना है यहां पे जिस भी अप में problem आ रही थी उसको simply हमें क्या खरना है उसको open कर लेना है example के लिए मैं कोई और एप open कर लेता हूँ तो आपको जिस एप में problem आ रही है आपको एप को open कर लेना है उस एप को open करने के बाद सबसे पहदे उसकी storage पर आने है storage पर आने के बाद storage का clear catch कर देना है storage का clear catch करने के बाद हमें के करना है उसकी app permission पर जाना है तो app permission पर आने के बाद सारी permission one by one enable कर देनी है और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है सारी permission enable करने के बाद हमें जाना है other permission पर other permission पर आने के बाद कि यहां भी सारी permission same to same one by one enable कर देनी है यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है नीचे scroll down करने पर एक option देखेगा restrict data usage का तो आप जैसे इस पर click करोगे यहां पर आपको देख जाएगा wifi और mobile data तो इन दोनों को enable कर देजेगा इन दोनों को enable करने के बाद आपको नीचे scroll down करने और यहां पर एक option देखेगा clear default इस पर click करने और सास में आपने आपको एक बार force stop कर दिजेगा force stop करने के बाद एक बार अपने device को restart किजेगा और restart करने के बाद एक बार try किजेगा आपकी जो problem है वो solve हो जाएगी तो thank you guys